स्वागत है आपका Study Cloud चैनल पे। टॉपिक देख रहे हैं हम भारत का संवैधानिक विकास। इससे पहले वाले वीडियो में हमने 28 तक देखा था। अब प्रश्न संख्या 29 से शुरू करते हैं। 29 नंबर क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किस एक्ट के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई? ये किया गया था इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 के तहत। इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 के द्वारा गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई। ये अध्यादेश अधिकाधिक छः माह तक लागू रह सकते थे। प्रश्न संख्या तीस है, ब्रिटिश इंडिया के निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम ने सामूहिक कार्यचालन के स्थान पर विभाग या विभागीय पद्धति द्वारा वायसराय की कार्यकारी परिषद पर उनके प्राधिकार को और बल प्रदान किया? यह किया गया था इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 के तहत। 1861 के भारतीय परिषद अधिनियम द्वारा वायसराय की परिषद को कानून बनाने की शक्ति प्रदान की गई, जिसके तहत लॉर्ड कैनिंग ने विभागीय प्रणाली की शुरुआत की। लॉर्ड कैनिंग ने भिन्न भिन्न सदस्यों को अलग अलग विभाग सौंपकर एक प्रकार से मंत्रिमंडलीय व्यवस्था की नींव डाली। इस व्यवस्था के अनुसार प्रशासन का प्रत्येक विभाग एक व्यक्ति के अधीन होता था। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई? बजट पर बहस करने की शक्ति मिली थी भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के तहत। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बजट पर बहस करने की शक्ति कब मिली? अठारह सौ बानवे के भारतीय परिषद अधिनियम के तहत। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के अनुसार विधानमंडलों के सदस्यों के अधिकार दो क्षेत्रों में बढ़ा दिए गए थे। पहला था, बजट पर उन्हें अपने विचार प्रकट करने का अधिकार दिया गया। यद्यपि इस विषय पर कोई प्रस्ताव रखने अथवा सदन में मत विभाजन करने का अधिकार उन्हें नहीं था। और दूसरा क्षेत्र था, सार्वजनिक हित के मामले में छह दिन की सूचना देकर प्रश्न पूछने का भी अधिकार दिया गया अठारह सौ बानवे के तहत। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने भारत में सर्वप्रथम परोक्ष निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की? अठारह सौ बानवे के तहत। अठारह सौ बानवे के अधिनियम द्वारा अंग्रेजों ने भारत में सर्वप्रथम परोक्ष निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की थी। भारत में मीडिया को नियंत्रित करने के लिए एक्ट कब पारित किए गए? 1835 में किए गए, अठारह सौ सड़सठ में किए गए, अठारह सौ अठहत्तर में किए गए और 1908 में किए गए। विधानों की दमनकारी नीतियों को उजागर करने के कारण सर्वप्रथम 1835 में प्रेस एक्ट का ऐलान किया गया। प्रेस और पुस्तकों का पंजीकरण अधिनियम अठारह सौ सड़सठ पारित किया गया। गवर्नर जनरल लॉर्ड लीटन ने अठारह सौ अठहत्तर में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित किया, जिसके तहत बिना सरकार के इजाज़त के कोई पत्र नहीं निकाला जा सकता जिसमें अंग्रेजी सरकार की आलोचना हो। इसके अतिरिक्त प्रेस पर नियंत्रण का एक्ट लॉर्ड मिंटो ने वर्ष 1908 में पारित किया, जिसके तहत ऐसे किसी भी प्रकाशन को जब्त करने का अधिकार सरकार को होगा जिसमें सरकार के खिलाफ जनभावना को भड़काने का आरोप होगा। बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता में उच्च न्यायालयों की स्थापना कब हुई थी? 1861 में।
बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता उच्च न्यायालयों की स्थापना ब्रिटिश संसद द्वारा पारित 1861 के भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम के तहत अठारह सौ बासठ में की गई। इस आधार पर निकटतम उत्तर विकल्प ए सही है। भारत में ब्रिटेन के सभी संवैधानिक प्रयोगों में से सबसे कम समय तक कौन चला? 1909 का इंडियन काउंसिल एक्ट जो था, वो सबसे कम समय तक चला। भारत में ब्रिटेन के सभी संवैधानिक प्रयोगों में सबसे कम समय तक 1909 का इंडियन काउंसिल एक्ट चला। रैमजे मैकडोनाल्ड के शब्दों में ये सुधार प्रजातंत्रवाद और नौकरशाही के मध्य एक अधूरा और अल्पकालीन समझौता था। ब्रिटिश भारत में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निम्न में से किस अधिनियम द्वारा की गई थी? सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व ये किसमें की गई थी? मार्ले मिंटो सुधार 1909 के तहत। भारतीय परिषद अधिनियम 1909, जिसे मार्ले मिंटो सुधार 1909 कहते हैं, उसके द्वारा ब्रिटिश भारत में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई, जिसके अंतर्गत मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था करना था। गांधी जी ने कहा था, मार्ले मिंटो सुधार ने हमारा सर्वनाश कर दिया। निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचक मंडल का आरंभ किया? भारतीय परिषद अधिनियम 1909। 20 अगस्त 1917 के सुधारों की घोषणा को जाना जाता है किस नाम से? मोंटेग्यू घोषणा के नाम से। 20 अगस्त 1917 के सुधारों की घोषणा को तत्कालीन भारत सचिव उस समय जो थे एडविन मोंटेग्यू, उनके नाम पर मोंटेग्यू घोषणा के नाम से जाना जाता है। द्वैध शासन का जनक किसे माना जाता है? Sir Lionel Curtis. Sir Lionel Curtis को द्वैध शासन का जनक माना जाता है। उसके द्वैध शासन संबंधी विचार भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बने थे। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनी। तत्कालीन भारत सचिव एडविन मॉन्टेग्यू और वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का 1919 का आधार बनी। 1919 में जब मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम पास हुआ, तब इंग्लैंड का प्रधानमंत्री उस समय कौन था? लॉयल जॉर्ज, लॉयड जॉर्ज उस समय प्रधानमंत्री थे। वर्ष 1919 में जब मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम पास हुआ, तब इंग्लैंड के प्रधानमंत्री डेविड लॉयड जॉर्ज थे। ये वर्ष 1916 से 1922 तक इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे। प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली डायआर्की किस अधिनियम के अंतर्गत लागू की गई थी? ये 1919 के अधिनियम के तहत प्रांतों में द्वैत शासन की व्यवस्था लागू की गई। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में संवैधानिक सुधार से संबंधित है। भारतीय प्रांतों में द्वैत शासन का प्रारंभ मॉन्टफोर्ड यानी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार वर्ष 1919 से ही प्रारंभ किया गया, जिसे भारत सरकार अधिनियम 1919 भी कहा जाता है। इस अधिनियम ने पहली बार उत्तरदायी शासन शब्दों का स्पष्ट प्रयोग किया था। इस अधिनियम के तहत प्रांतों में विषयों को आरक्षित एवं हस्तांतरित दो भागों में बांटा गया। इनमें हस्तांतरित विषयों का प्रशासन विधायिका के चयनित सदस्यों को सौंपा गया, जबकि आरक्षित विषय गवर्नर की कार्यकारिणी के पास ही रहे। यह दोहरी शासन प्रणाली वर्ष 1921 से उन्नीस सौ सैंतीस तक नौ प्रांतों में चलती रही। केवल बंगाल में वर्ष 1924 से 1927 और मध्य प्रांत में वर्ष 1924 से 1926 तक निलंबित रहे।
भारतीय इतिहास के संदर्भ में द्वैत शासन, डायआर्की सिद्धांत किसे निर्दिष्ट करता है? प्रांतों में प्रत्यायोजित विषयों का दो प्रवर्गों में विभाजन। ये प्रांतों में प्रत्यायोजित विषयों का दो प्रवर्गों में विभाजन जो है वो द्वैत शासन निर्दिष्ट करता है। भारत सरकार अधिनियम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव किससे संबंधित थे? संवैधानिक सुधार। भारत सरकार अधिनियम 1919 के निम्नलिखित में से किसको स्पष्ट रूप से परिभाषित किया? केंद्रीय एवं प्रांतीय सरकारों की अधिकारिता को परिभाषित किया गया भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत। द्वैध शासन प्रणाली लागू करने वाला एक्ट आया था 1919 में। निम्न में से भारत सरकार अधिनियम 1919 के बारे में असत्य कथन को चिन्हित करिए। यह अधिनियम मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम के नाम से जाना जाता है, गलत है। 1919 नहीं था, यह 1909 था। 1919 वाला जो था वो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड के नाम से जाना जाता है। कथन है, भारत सरकार अधिनियम 1919 के प्रवर्तन के साथ शासन का ढांचा और उसकी विशेषताएँ एकात्मक और केंद्रीय ही रहीं। कारण है, सत्ता का एक बड़ा भाग प्रांतों को प्रत्यायोजित किया गया था। इसमें कौन सा सही है? पहला तो कथन ही गलत है और कारण जो है, आर जो है उसका, वो सही है कि सत्ता का एक बड़ा भाग प्रांतों को प्रत्यायोजित किया गया था, जबकि कथन जो है कि भारत सरकार अधिनियम 1919 के प्रवर्तन के साथ शासन का ढांचा और उसकी विशेषताएँ एकात्मक और केंद्रीय ही रहीं, ये गलत है। एक्सप्लेनेशन देखते हैं। भारत सरकार अधिनियम 1919 में प्रशासन के विषयों को दो भागों में बांटा गया। केंद्रीय सूची में सैंतालीस विषय शामिल थे, जिसमें रक्षा, विदेश नीति, पेटेंट और कॉपीराइट, मुद्रा, संचार, वाणिज्य और पोत परिवहन, नमक और कपास पर उत्पाद शुल्क, आयकर, लोक ऋण आदि शामिल थे। इन विषयों पर कानून बनाने की शक्तियाँ केंद्रीय विधानमंडल में निहित थीं। राज्य सूची में 50 विषय शामिल थे, जिसमें स्थानीय स्वशासन, लोक स्वास्थ्य, सफ़ाई, चिकित्सा, शिक्षा, कृषि, सिंचाई, कानून और व्यवस्था आदि। इन विषयों पर कानून निर्माण की शक्ति राज्यों के पास थी। इसके अतिरिक्त गवर्नर जनरल को यह अधिकार था कि वह केंद्रीय सूची के विषय को राज्य के महत्व का घोषित करके राज्य विधान परिषदों को उस पर कानून निर्माण का अधिकार सौंप दे या राज्य सूची के विषय पर केंद्रीय विधानमंडल को विधि निर्माण का अधिकार दे दे। फिर भी भारत सरकार अधिनियम 1919 में शक्तियों का यह विभाजन संघात्मक व्यवस्था का एक रूप है। इस तरह कथन ए असत्य है और कारण आर सत्य है। द्विशासन का अर्थ प्रशासन के विषयों का दो वर्गों में विभाजन था। प्रांतों में उत्तरदायी शासन के बोध का प्रवर्तन कराने का प्रयत्न किया गया था। कौन सा इसमें सही है? तो इसमें कथन और कारण दोनों सही है और कारण जो है वो कथन की सही व्याख्या करता है। कथन है हमारा द्विशासन का अर्थ यही था कि प्रशासन में विषयों का दो वर्गों में विभाजन किया गया और कारण है प्रांतों में उत्तरदायी शासन के बोध का प्रवर्तन कराने का प्रयत्न किया गया था इसके द्वारा।
1919 के एक्ट के सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन प्रांतीय प्रशासन में आया। प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली आरंभ की गई। इससे प्रांतीय विषयों को दो भागों में बांट दिया गया, आरक्षित और हस्तांतरित। हस्तांतरित विषयों का प्रशासन विधायिका के सदस्यों को सौंप कर उत्तरदायी शासन का बोध कराने का प्रयत्न किया गया। इस एक्ट की प्रस्तावना में प्रांतों को उत्तरदायी सरकार स्थापित करने के लिए कदम उठाने पर बल देने की बात कही गई। इस प्रकार कथन और कारण दोनों सही है और कारण जो है कथन का सही स्पष्टीकरण है। भारतीय उच्चायुक्त के पद का सृजन किस अधिनियम से हुआ? भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत। भारत सरकार अधिनियम 1919 में भारत सचिव के कार्यभार को कम करने के लिए एक भारतीय उच्चायुक्त की नियुक्ति की गई। इसके कार्य भारत सरकार के लिए अस्त्र शस्त्र और अन्य सामान खरीदना, ठेका देना, व्यापारिक हितों को देखना और इंग्लैंड में पढ़ने वाले भारतीय विद्यार्थियों की देखभाल करना इत्यादि थे। उच्चायुक्त और उसके सहयोगियों के वेतन का व्यय भारत के साधनों से होता था। भारत सरकार अधिनियम 1935 के मुख्य तत्व सम्मिलित थे। एक संघ का प्रावधान था इसमें, सही है। प्रांतों को स्वायत्तता दिया गया, सही है। प्रांतों में द्विशासन की प्रस्तावना, ये गलत है। और केंद्रीय विधायिका को संप्रभु प्रदान करना, ये गलत है। तो नीचे दिए गए हमसे सही कूट एक और दो, ऑप्शन ए हमारा सही है। 1935 के अधिनियम द्वारा सर्वप्रथम भारत में संघात्मक सरकार की स्थापना का प्रावधान किया गया। इस संघ को ब्रिटिश भारतीय प्रांतों तथा कुछ भारतीय रियासतों जो संघ में शामिल होना चाहती थी, उनको मिलाकर बनाया जाना था, लेकिन रियासतों की अनिच्छा के कारण यह संघ कभी बन नहीं पाया। इस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन समाप्त करके प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई एवं केंद्र में द्वैध शासन लागू कर दिया गया 1935 के अधिनियम के तहत। निम्न में से किसने ब्रिटिश भारत में प्रांतीय स्वायत्तता शुरू की? भारत सरकार अधिनियम 1935। भारत सरकार अधिनियम 1935 में किसकी रिपोर्ट, निम्नलिखित में से किसकी रिपोर्ट पर आधारित था यह? साइमन कमीशन की रिपोर्ट पे। भारत सरकार अधिनियम 1919 में यह प्रावधान था कि राजनीतिक परिस्थिति का प्रत्येक 10 वर्ष के पश्चात पुनरावलोकन किया जाए। तो ये पुनरावलोकन जो था ये 10 वर्ष के पश्चात करना था। वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ सत्ताईस से ही यह प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई और साइमन आयोग नियुक्त किया गया। सर्वदलीय कॉन्फ्रेंस में नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत की। साइमन आयोग रिपोर्ट एवं गोलमेज सम्मेलनों और अंग्रेजी सरकार द्वारा प्रस्तुत श्वेत पत्र, ये सभी 1935 के भारत सरकार अधिनियम के आधार बने। निम्न कथनों पर विचार करिए। 1935 के भारत सरकार अधिनियम की कुछ विशेषताएं थीं। गवर्नरी प्रांतों में द्वैत शासन की समाप्ति, गवर्नरों को विधायी क्रियाओं में निशेषाधिकार की शक्ति तथा स्वयं द्वारा विधि बनाना और सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के नियम की समाप्ति। इसमें से कौन कौन सही है? तो आप जो स्टेटमेंट पहला है वो सही है। गवर्नरी प्रांतों में द्वैत शासन की समाप्ति की गई, गवर्नरों को विधायी क्रियाओं में निशेषाधिकार वीटो पावर इसकी शक्ति तथा स्वयं द्वारा विधि बनाना ये शक्तियां दी गई। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के नियम की समाप्ति ऐसा नहीं था उसमें, तो हमारा केवल ऑप्शन बी जो है स्टेटमेंट वन और टू ये सही है।
1935 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा प्रांतों को दोहरे शासन के स्थान पर स्वशासन मिल गया तथा आरक्षित एवं हस्तांतरित विषयों में भेद समाप्त हो गया। गवर्नरों को आरक्षित तथा बचाव की संज्ञा के अधीन व्यक्तिगत निर्णय तथा विवेकाधीन शक्तियों का प्रयोग करने का अधिकार दे दिया गया। साथ ही गवर्नर को अध्यादेश जारी करने का भी अधिकार दे दिया गया। इस अधिनियम द्वारा सांप्रदायिक तथा वर्गीय मतदाता मंडलों का विस्तार हुआ और, और अनुसूचित जातियाँ मुसलमान, सिख, यूरोपीय, भारतीय ईसाई, एंग्लो इंडियन तथा भारतीय मुसलमान आदि को पृथक पृथक प्रतिनिधित्व मिला। अतः कथन एक और दो ही सही है, तीसरा नहीं सही है। भारत सरकार अधिनियम 1935 क्या समाप्त किया? प्रांतीय में द्वैत शासन व्यवस्था समाप्त हो गई। निम्न कथनों पर विचार करिए। गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट 1935 में प्रांतीय स्वशासन का उपबंध था, सही बात है। एक संघीय न्यायालय की स्थापना का उपबंध था फेडरल कोर्ट, सही है। केंद्र में अखिल भारतीय संघ का उपबंध था, ये भी सही है। Option A B C statement एक दो तीन तीनों सही है, तो ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर है। भारत का वर्तमान संवैधानिक ढांचा बहुत कुछ 1935 के अधिनियम पर आधारित है। वर्ष 1935 के मुख्य उपबंध इस प्रकार है। पहला, संघात्मक सरकार की स्थापना। दूसरा, केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना। तीसरा, प्रांतों में द्वैत शासन के स्थान पर स्वायत्त शासन की स्थापना। चौथा, द्विसदनीय केंद्रीय विधानमंडल। पांचवा, प्रांतीय शासन व्यवस्था। छठा, प्रांतीय विधानमंडल। सातवां, केंद्र एवं प्रांतों में शक्तियों का विभाजन। आठवां, फेडरल न्यायालय की स्थापना। प्रश्न का तीनों कथन भारत सरकार अधिनियम 1935 पर आधारित होने से सही विकल्प डी होगा। 1935 का गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट क्यों महत्वपूर्ण है? यह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत है, इसलिए महत्वपूर्ण है। 1935 के भारत सरकार अधिनियम के निम्न में से कौन सा एक वैशिष्ट्ययुक्त नहीं है? केंद्र में साथ ही साथ राज्यों में द्वैत शासन, ये विशिष्टता उसमें नहीं है। 1935 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा प्रस्तावित फेडरल यूनियन में राजसी प्रांतों को शामिल करने के पीछे अंग्रेज़ों की असली मंशा क्या थी? असली मंशा थी राष्ट्रवादी नेताओं के साम्राज्यवाद विरोधी सिद्धांतों को व्यर्थ करने के लिए राजाओं का इस्तेमाल करना। 1935 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा प्रस्तावित संघ में राजसी प्रांतों को शामिल करने के पीछे अंग्रेज़ों की असली मंशा भारत के राष्ट्रवादी नेताओं के साम्राज्यवाद विरोधी सिद्धांतों को व्यर्थ करने के लिए राजाओं का इस्तेमाल करना था। देसी रियासतें भारत की लगभग 25 प्रतिशत जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करती थी, जबकि 1935 के अधिनियम की धारा 18 के तहत प्रस्तावित केंद्रीय विधानमंडल में उच्च सदन में उन्हें 40 प्रतिशत सीटें तथा निचले सदन में 33 प्रतिशत सीटें प्रदान की गई थी, जिन्हें इन रियासत के राजाओं द्वारा नामित किया जाना था। इस प्रकार केंद्रीय विधानमंडल में कांग्रेस का अंकुश लगाना इसका प्रमुख उद्देश्य था। राजाओं का उपयोग ब्रिटिश शासन राष्ट्रीय नेताओं साम्राज्यवाद विरोधी सिद्धांतों की काट के रूप में करना चाहता था। निम्न में से किसने 1935 का अधिनियम के बारे में कहा था कि एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है? यह कथन जवाहरलाल नेहरू का था। किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि हमें एक ऐसी कार दी गई जिसमें सब ब्रेक थे किंतु इंजन नहीं था? यह कहा गया था उनके द्वारा 1935 के अधिनियम के विषय में कि कार ऐसी है जिसमें ब्रेक तो है परंतु इंजन नहीं है। निम्न में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया? 1935 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा।
संवैधानिक निरंकुशता सिद्धांत भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा प्रवृत्त किया गया। यह अधिनियम ब्रिटिश संसद द्वारा सर्वाधिक विस्तृत अधिनियम था। साथ ही यह भारत के लिए तैयार संवैधानिक प्रस्तावों में से सबसे जटिल दस्तावेज़ था। इसी अधिनियम में भारत संघ की स्थापना, संघीय न्यायपालिका, केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन आदि की व्यवस्था की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने किस अधिवेशन में भारत सरकार अधिनियम 1935 को अस्वीकार किया? लखनऊ अधिवेशन 1936 में भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इसे अस्वीकार कर दिया था, 1936 वाले अधिवेशन लखनऊ वाले में। केंद्रीय विधानसभा का या के निम्नांकित में से कौन सा या कौन से निर्वाचन भारत शासन अधिनियम 1919 के तहत हुए थे? ए और सी 1926 और 1945 वाले। ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर है। भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत केंद्रीय विधानसभा का चुनाव वर्ष 1923, 1926, 1930, 1934 तथा वर्ष 1945 में हुआ। वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ प्रांतीय विधानसभा चुनाव भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत हुआ था। ज्ञातव्य है कि 1935 का अधिनियम का संघीय प्रावधान लागू नहीं किया गया था। भारत सरकार भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत भारतीय विधायिका का अंतिम निर्वाचन किस वर्ष में आयोजित किया गया था? 1945 में। निम्नलिखित में से किसने भारत सरकार अधिनियम 1935 को गुलामी का अधिकार पत्र कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। पंडित नेहरू ने भारत सरकार अधिनियम 1935 को गुलामी का अधिकार या दासता का आज्ञा पत्र बताते हुए उसकी कठोर आलोचना की। ब्रिटिश शासन के पूरे इतिहास में 1935 का अधिनियम सबसे लंबा चौड़ा प्रलेख था। इसमें चौदह भाग, तीन सौ इक्कीस धाराएँ और दस अनुसूचियाँ थीं। भारत सरकार अधिनियम 1935 का अंतर्विष्ट अनुदेश प्रपत्र इंस्ट्रूमेंट ऑफ़ इंस्ट्रक्शंस को वर्ष 1950 में भारत के संविधान के किस रूप में समाविष्ट किया गया? राज्य की नीति के निदेशक तत्व के रूप में समाविष्ट किया गया। भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्विष्ट अनुदेश प्रपत्र को वर्ष 1950 में भारत के संविधान में राज्य के नीति के निदेशक तत्व के रूप में समाविष्ट किया गया। आलोचकों ने इसे केवल पवित्र लोकोक्तियाँ कहा। भारतीय शासन अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियाँ किसे दी गई थी? गवर्नर जनरल को दी गई थी। निम्नलिखित अधिनियमों में से किसके द्वारा भारत परिषद को समाप्त किया गया है? इंडिया काउंसिल को समाप्त किया गया भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत। ब्रिटिश शासनकाल के दौरान 1935 का भारत शासन अधिनियम पारित किया गया। इस अधिनियम के द्वारा ही भारतीय परिषद को समाप्त कर दिया गया। केंद्र एवं राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा किया गया तथा राज्य में द्वैत शासन समाप्त करके केंद्र में द्वैत शासन को लागू किया गया। 1935 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा स्थापित होने वाले संघ में अवशिष्ट शक्तियाँ गवर्नर जनरल को प्रदान की गई। या किसने कहा, मुझे इस आरोप के संबंध में कोई क्षमा नहीं मांगनी है कि संविधान के प्रारूप में गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट 1935 के एक बड़े भाग को पुनः उत्पादित कर दिया गया है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा था।
उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के सभापतित्व के प्रारूप समिति नियुक्त की गई। प्रारूप समिति द्वारा तैयार किया गया भारत के संविधान का प्रारूप 21 फरवरी 1948 को संविधान सभा के अध्यक्ष को पेश किया गया। 4 नवंबर 1948 को संविधान सभा में संविधान के प्रारूप को विचार के लिए पेश करते समय डॉक्टर अंबेडकर ने प्रारूप की कुछ आम आलोचनाओं का उत्तर देते हुए कहा कि संविधान के प्रारूप में भारत शासन एक्ट 1935 के अधिकांश प्रावधान को ज्यों का त्यों शामिल कर लिया गया। मैं उसके बारे में कोई क्षमा याचना नहीं करता। किसी भी, किसी से उधार लेने में कोई शर्म की बात नहीं है, इसमें कोई चोरी नहीं है। संविधान के मूल विचारों के बारे में किसी का कोई पेटेंट अधिकार नहीं है। क्या आप मुझे एक, क्या आप मुझे एक भी स्वतंत्र देश दिखा सकते हैं जहाँ पृथक मताधिकार हो? अंग्रेज जा चुके हैं, परंतु वे शरारत छोड़ गए हैं। निम्न में से किसने उपयुक्त वाक्य को संविधान सभा के बहस में कहा था? ये कहा था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। सूची वन और सूची टू दिए गए हैं, सम्मिलित करें। दी रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना इसके द्वारा। भारतीय परिषद अधिनियम 1909, सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल का प्रारंभ हो गया इसके द्वारा। भारतीय सरकार अधिनियम 1919, इसके द्वारा द्वैत शासन का प्रारंभ हुआ। भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत प्रदेशों की स्वायत्तता के लिए प्रावधान आ गए। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना। 1909 के एक्ट द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक मताधिकार तथा पृथक निर्वाचन क्षेत्र की स्थापना। 1919 के अधिनियम द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली लागू की गई। 1935 के अधिनियम द्वारा बाह्य रूप से प्रांतों को स्वायत्तता दे दी गई, परंतु वस्तुतः सारी कार्यकारी शक्तियाँ गवर्नर के पास थीं। उसे भी लगभग गवर्नर जैसा गवर्नर जनरल जैसी ही शक्तियाँ मिली थीं। ब्रिटिश शासनकाल में संविधान के विकास को कौन सा कानून ऐतिहासिक नहीं था? Protection of civil rights act 1955 यह उतना ऐतिहासिक नहीं था। भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान ब्रिटिश सरकार के द्वारा रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस तथा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 पारित किया गया, जबकि protection of civil rights act 1955 भारतीय संसद द्वारा पारित किया गया था। तो ये टॉपिक यहीं समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं आधुनिक इतिहास का विविध मिसलेनियस जो भी है, टोटल रिवीजन होगा अगले वीडियो में। Thanks for watching, keep supporting Study Cloud, thank you.